सब्सक्राइब देख रहा है आप में आपके साथ राजमोन सिंग सुप्रीम कोड का एतिहासिक फैसला आ चुका है अयुग्धिया मामले पर हिंदू के पक्ष में फैसले आया है और इस सुप्रीम कोड के इस वर्डिक को हाला कि तमाम पार्टिया इसका स्वागत कर रही है कि विपक्षी पाटियों ने भी इस फैसले का सम्मान करने की बात गई है हमारे साथ रले स्पी के मुख्य प्रदेश प्रभक्ता है अब शेक जी उनसे जाने की कोशिश करेंगे कि आरलेस्पी फैसले को किस तरीके से देखती देखिए ये बात सिर्फ रले स्पी की नहीं ह मारनी सुप्रीम कोट ने जो एतिहासिक फैसला दिया है, शायद भारत वर्ष के मुस्ट अवेटेड केस का जो फैसला आया है, उसका स्वागत हमें ही नहीं है, पूरे देश के हरेक नागरिक को करना चाहिए, आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोट ने इस बात का खयाल रखा है कि दोनों पक्षों के हितों की रक्षा हो, सुप्रीम कोट ने जो निर्नय दिया है, वह निर्नय तत्थ्यों पर आधारित था, वह निर्नय धार्मिक भावनाओं पर आधारित नहीं था, दोनों पक्षों के हितों का खयाल रखते हुए, वह जो विवादित जमीन थी, व पूरे भारत वर्ष में नहीं हुआ होगा लेकिन इस पर एक बिवाज़त बयान आ गया अजदुदिन ओवैसी का ओवैसी ने कह दिया कि हमको ऐसी खारायत नहीं चाहिए पांच एकर जमीन नहीं चाहिए और इस तरीके के जो बयान जो नेता देते हैं सौहाथ बिगाने कोश है उन्होंने इतना लंबा समय लिया हर एक तथ्यों को इवालूएट किया इतनी बार सुनवाईया हुई तब जाकर हम किसी रिजल्ट तक पहुँचे हैं तो अब हमारे देश में अन्ने भी बहुत मुद्दे हैं अब इन मुद्दों पर राजनीती नहीं होनी चाहिए हमे अब देश में जो बेरोज़गारी है जो समस्याएं है जो मूल भुच समस्याओं से पुरा देश जूच रहा है उसके विशय में सोचना चाहिए अब मंदिर मस्जित का जमाना जा चुका है अब आज के युवाओं को रोज़गार चाहिए लोगों को स्वास्थ के लिए व्यवस्था चाहिए सुरक्षा की व्यवस्था चाहिए अब इन मुद्वों को लेकर हमें संगहर्श करने की जरूरत है बिल्कुल तो आजले स्पी के निता हमारे साथ थे उन्होंने साफ तोर पे कहा कि सिर्फ मंदर मस्जित की बात से ही काम नहीं चलेगा अब रोजगा की बात भी सरकार को करनी होगी साथी साथ अन्य मुद्वों की तरब भी ध्यान देना चाहिए फिलाल के लिए इतना ही आप बने रहें दियाज़ी न्यूस के साथ तमशकार प्रूमस की बात भी न्यूस के साथ तमशकार